मक्का, इसलाम का सबसे पवित्र स्थान माना जाता है मक्का साओधी अरब का एक शहर है जो मक्का प्रांत की राजदानी भी है मुसल्मानों के लिए मक्का मदिना जन्नत का दरवजा माना जाता है हर मुसल्मान जिन्दकी में एक बार कभी ने कभी मक्का जरूर जाना चाहता है मुसल्मानों में जो पांच बात अनिवार्य है उसमें हज भी शामिल है जिसके लिए मक्का जाना होता है हर साल लगभग चार करोड मुसल्मान मक्का मदिना में हज या उम्रा करने आते हैं मक्का में ही हजार वर्ष पहले कुरान की गोशना हुई थी राजिन काल में मक्का मदिना व्यापार का केंद्र रहा है मक्का में साल में बहुत कम बारिश होती है और यहां की जमीन अनुप जाओ है मक्का सहारा रेगिस्तान की तरह है फिर भी यहां के कुवा कभी खत्म नहीं होते माना जाता है कि पैगंबर मुहम्मद का जन्म यही पर हुआ था मक्का में है पवित्र काबा तीर्थ मस्जिद अलहरम जो की सबसे बड़ा प्रसिद मस्जिद है मक्का में ही है 2012 की जन्गरना के मताबिक यहां की आबादी लगभग 20 लाग है मक्का में शराब पीना पूरी तरह से वर्जित है मक्का समुद्र तल से लगभग 910 फीट की उचाई पर है मक्का का अबराज अलबैत जो की मक्का रॉयल क्लॉक टॉवर होटल है यह दुनिया का तीसरा सबसे उंची इमारत है इसलाम परंपरा के अनुसार मक्का की शिरुवाद इसमाईल वन्स ने की थी पहले मक्का स्थानिय शरीफ के नेतरत्व में था यह है 1924 में सौधी अरब के अधीन हुआ मक्का में 10 अस्पताल है जहां सौधी सरकार द्वारा निशुल्क चिकित सा सेवा उपलब्ध है मक्का में मुसल्मान के अलावा किसी अन्य धर्म के व्यक्ति का जाना वर्जित है मक्का के बारे में कहा जाता है कि यहां मकेश्वर महादेव का मंदिर था यहां काले पत्थर का विशाल सिवलिंग है जो आज भी खंडित अवस्था में यहां है सिख धर्म के पृथम गुरू नानक देव मक्का मदिना की यात्रा पर गए थे मक्का में लाखो भारतिय, पाकिस्तानी, बंगला देशी, मिस्री, यमिनी, आदी, सहित अन्य देशों के लोग काम करते हैं दुनिया में सबसे ज़्यादा AC मक्का शहर में है यहां हर छोटी छोटी दुकान पर भी AC लगा हुआ है यहां 200 क्वालिटी के खजूर मिलते हैं यहां बिना बीज के भी खजूर होते हैं यहां बिना मौसम के भी हर तरह की सबजी उगाई और बेची जाती है मक्का में एक भी नदी नहीं है फिर भी आप पानी की कमी महसूस नहीं करेंगे मक्का में एक भी चोटी या बड़ी नाली नहीं है मक्का शहर के लिए प्राचिनितम नाम बग कहा उपव्योग होता था मक्का पूरा पहाडिक सेत्र है फिर भी पहाडों में 6-8 लेन की सड़क है मक्का में 4 लाइन, 6 लाइन, 8 लाइन, 10 लाइन, 12 लाइन तक की सड़क है मक्का पहुंचने के लिए मुखे नगर जिद्धा है यह एक बंदरगा है यहाँ पर अंतरश्रे हवाई मार्क का केंद्र भी है तो यह थी सौदिय अरब के मक्का शहर के बारे में कुछ जानकारी अगर आपको जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजेगा चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा फिर मिलते हैं नए टॉपिक के साथ तब तर के लिए जै हिंद